आप लोग हर दिन हमारे अपलोड की वीडियो को देख रहे हैं और इस लोगडाउन की रिट में जो भी सीख सकते हैं उनलाइन माध्यम से वो आप सीखने की कोशिस कर रहे हैं इसी कड़ी में हम आगे चलते हैं और आज इस्पेसली फॉर क्लास 12 सीबीसी या आर्बीसी किसी भी पैटर्न में आप पड़ रहे हैं उसके लिए एक मैटरमॉनियल कॉलम के लिए एक क्लासिफ़ेड एड़टाइजमेंट तयार किया है उसका परपस यही है कि हम अपने एलाइंस को या मैच किसी से करना चाहिए अपने लाइफ पार्टनर को उसको असानी से डूंडा जाए तो एक बड़ा ही अच्छा सा एक मैठेड डेवलप हो चुका है और काफी पॉपुलर है हमेशा आपने अकबारों में देखा होगा चाहे वो इंगलिस मीडियम के अकबार हो या हिंदी मीडियम के हो उनमें यह हमेशा आता रहता है और आपके कोर्स में भी है इसलिए जान कि क्या क्या इसके उपर हमें फोकस करना चाहिए बहुत ही इजी है बनाना इस वेरी इजी तू ड्राफ्ट सो सिंपल सो जस्ट वाच वाच वट इस रिटन इन यह कुश्चन Imagine your parents are in the search of a bridegroom, bridegroom यानी दूला, दूला के यह तलास में है For your elder sister, ऐसे कुछ करके examiner आपको देता है बड़ी बहन के लिए Draft a classified advertisement to be published in the newspaper, यह ऐसा एक सिंपल सा प्रशना आगया बाकि सारे जो details से वो सब आपको ही invent करना है या उसको create करना है कोई ज़्यादा बड़ा issue नहीं है, it's a very simple thing, just you watch what we have to do बहुत ही आसान है, तो सबसे बहले जो heading है मैंने जैसे पहले भी advertisement जो भी series में हम लें बनाया है और कोई भी चीज़ चाहिए हमें, वो wanted से बनाया जा सकता इसके लिए alliance का भी प्रियोग कर सकते हैं, match का भी प्रियोग कर सकते हैं, लेकि ज़्यादा popular wanted से ही है तो मैंने भी उसी heading को use किया है, तो मैंने यहाँ पर use किया है wanted bright room, दुलहा चाहिए, इसका मतलब हिंदी में हो गया यहां तो यह जिसम करना है कि आपकी sister ही है, बड़ अगर general way में देखा जाए, तो जिस लड़की के लिए हमें bright room चाहिए, तो उस लड़की के सारे details यहां पर लिखने हैं, जो कुछ भी करीब करीब लोगों को आवशकता है, कि ऐसा हो, यह talent हो उसके अंदर, तो वो सारी च काम वोगर करना जानती, that is what the homelies, expert in cooking, special case है कि cooking बहुत अच्छा कर लेती, expert in cooking, और क्या talent है, वो भी जोड़ सकते हैं, जैसे लिखा है मैंने, nose Indian classical dance, dance पी कही form के हैं, लेर उसने classical सीखा हुआ है, तो classical, फिर qualification की बात हो रही है, qualification क्या है, MABA, working as a government teacher, यहाँ पर एक चीज और mention कर सकते हैं, उसकी height, तो मैं यहाँ पर mention कर देता हूँ, height, five feet, five inch, मतलब हाइट भी दिखा सकते हैं, जिससे की एक पूरा वैसे पता लग जा है, father क्या है, वो भी दिखा सकते हैं, police officer, mother क्या है, housemaker, मतलब हाउस wife है, घरे लुकारी करती ह अब लड़का जो हम ढून रहे हैं, वो लड़का किस class का होना चाहिए, क्या वो करना चाहिए, यह क्या उसका job होना चाहिए, ऐसा कुछ हम reflect कर सकते हैं, इन विख्यापनों में, so boy should be a doctor, या तो वो doctor हो, an engineer, या वो engineer हो, और a teacher, या ध्यापक हो, इन तीनों class में से कोई भी एक होगा, तो वो सूट करेगा, बाकी details तो बाद में देखा जाएगा उसका, early marriage, यानि कि जो ये विख्यापन दिया जा रहा है, इसलिए दिया जा रहा है, कि साधी जल्दी करनी है, इसमें delay वाली बात नहीं है, लड़की पंजाबी खत्री गर्ल दिखाए गया है, लेकि कि चाहे किसी भी जाती की हो, या लड़का किसी भी जाती की हो, जब दूसरी तरफ से उल्टा बनाएंगे इसको, for bride, तो फिर no caste बार लिखने की जुरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर no caste बार लिखा है, इसका मनला कोई जाती बंदन नहीं है, मनला everyone and anyone can apply for this, उसके बाद म वही एक, जो standard format है, किसी को propose करने के लिए, एक formal way है, interested people, persons, आप कुछ भी यूज कर सकते हो, may send their bio data, यहाँ भी bio data का मनला हो, उसके पूरे family background वगर के बारे में, लड़के के qualification के बारे में, वो सब चीज़ें आजकल print करा के लोग रखते हैं, तो वो आप मगार रहो, with a latest full size color photograph latest होना चीए, यह ने कि बहुत ही old होना चीए, ऐसा ही, जनरल ट्रम में हम लोग भी सोचते हैं कि बहुत ही recent photograph होगा, तो उसकी जानकरी हमें सही मिलेगी कि कैसे वो दिखने में है, अब यहाँ मैंने कोई address नहीं लिखा है, यह खास बात यहाँ पर आपको समझ रहा है, मैंन इसने अकबार में दिया है अपने लड़की या लड़के के साधी के विग्यापन के लिए, साधी हो नहीं रही होगी, इसलिए विग्यापन देने की नोबत आगी, ऐसा कुछ लोग की mentality है अभी भी अपने देश के अंदर, उसको यह avoid करने के लिए कि किसका विग्यापन है क्या है, जाज़तर एक post box number alert करवा लेते हैं, जो कि post office में भी हो सकता है, या post box number जो अकबार वाला है, वो अपने पास भी रखता है, तो जो भी सारी चीज़े हैं, वो post box में चली जाएगा, उसके अंदर चली जाती है, फिर अगर आपने वहाँ से लिया है, अकबार वाले स तो वो आपको bundle बना के बेज़ देगा बाद में, जितने भी आते हैं, लेटर्स, या फिर आपने अपने लिए खुद post box लिया हुआ है, पोस्ट अपी से तो आप वहाँ से जाके collect करके ला सकते हैं, तो वहाँ पर वो आपका number alert रहता है, उस number पर आ जाता है, या मैंने अक अपने bio data और जो भी information है, वो इस number पर भेज़ेंगे, और उसके बाद में, वो सूचना आपको मिल जाएगी, फिर आप उसमें से जो भी आपको लगता है कि ये सही रहेगा, उस से आपका, जो है, communication सुरू हो जाता है, और उसके बाद आगे की बात होती है, तो एक अच्छा इस, if you are not in academics and still you are watching our videos and if you want to learn, this is all very easy to draft and moreover, it is so useful, in day-to-day life you may find people requesting you to draft likewise or you may have to draft something for your family members, so likewise learn, it is so easy, I hope आप लोगों को समझ में आगया होगा, so keep watching us, once again I request you all, keep learning during lockdown period and if you like us, keep pressing like button and subscribe our channel if you are not subscribed yet and tell people also about our channel and let them also subscribe and take the advantage of all the subjects, not only English, all the subjects are being taught here online, so you can utilize those things during lockdown period, okay, bye-bye for the day, see you.